urdu zaban ki pachvi kitab में मैंने पिछली वीडियो में Sabaq नंबर चालीस का, यानी कि पार्ट चालीस का चल रहा है, चालीस का पहला और चालीस का दूसरा पार्ट मैंने पढ़ा दिया है। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में चालीस का तीसरा पार्ट पढ़ेंगे, ठीक है। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, शेयर कर दें और लाइक ज़रूर करें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हैवानात। हैवानात में भी अदना किस्म के कीड़ों से लेकर निहायत अज़ीमुल जुस्सा जानवरों तक ज़मीन व आसमान का सा फ़र्क नज़र आता है और इनकी बेशुमार किस्में हैं, लेकिन बाज़ ऐसे ख़ास हैं जो अक्सर अफराद में यकसा मालूम होते हैं। उन ख़वास के लिहाज़ से जिनसे हैवान की तक़सीम चार किस्मों में की गई है। हैवानात की सबसे अदना किस्म वो है जिनके आज़ा एक मरकज़ से हर चार तरफ को शाखों की तरह फैलते हैं। इसी किस्म में इसफंज और मूंगा भी है जो नबातात की मानिंद ज़मीन में गड़े रहते हैं, मगर उनमें आसार हयात भी साबित होते हैं, इसीलिए उनको नबातात हैवानी भी कहते हैं। एक किस्म वो है जिनका जिस्म हलकों से मुरक्कब या छिलकों में महफूज है। इनमें केंचुए, जोंक, झींगे, मक्खियाँ वग़ैरह शामिल हैं। एक किस्म ऐसी है जिनका जिस्म एक मज़बूत खोल के अंदर होता है, जैसे घोंघे, कोड़ियाँ, दोबारा देखो, जैसे घोंघे, कोड़ियाँ, सदफ।
एक किस्म अरे सही पर का हो जाए। एक किस्म ऐसी है जिनका जिस्म एक मज़बूत खोल के अंदर होता है, जैसे घोंघे, कौड़ियाँ, सदफ़। सबसे आला किस्म रीढ़ वाले जानवरों की है और इनमें मेंढक और मछली से लेकर हाथी तक दाखिल हैं और तमाम परिंद भी पुदीने से शुतुरमुर्ग तक इसी किस्म में शुमार होते हैं, लेकिन इनमें नौए अफ़ज़ल वो है जो अपने बच्चों को छाती से दूध पिलाती है। इस तक़सीम से साफ़ ज़ाहिर है कि इंसान भी इस नौ का एक जानवर है। आइए अब इनके माने पढ़ते हैं। अज़ीमुल जुस्सा, अज़ीमुल जुस्सा का मतलब होता है मोटे बदन वाला या फिर बहुत बड़े जिस्म वाला, ठीक है। अफराद, अफराद का मतलब होता है फ़र्द की जमा या फिर लोग भी कह सकते हैं, ठीक है। मुरक्कब, मुरक्कब का मतलब होता है मिला जुला। सदफ़, सदफ़ का मतलब होता है सीपी, यानी कि सदफ़ का मतलब क्या है? सीपी या सेप, ठीक है। नौ, नौ का मतलब होता है किस्म, ठीक है, नौ का मतलब किस्म। और अफजल का मतलब होता है बेहतर या बेहतरीन, आप जानते हैं, ठीक है। आप Sabaq नंबर 40 का तीसरा पार्ट पढ़ लेंगे। इंशाअल्लाह अगले वीडियो में Sabaq नंबर 40 का चौथा पार्ट पढ़ाएंगे, ठीक है। जब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।